अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं कांडी चिकन। अब मैं तो इसे कांडी चिकन ही बरसों से और मैं काफ़ी बरसों से बना रही हूँ, तो मैं तो यही कहती हूँ। ये देखिए क्या बढ़िया सी मज़ेदार सी चिकन बनी है और एकदम डिलिशियस है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कांडी चिकन कहिए, सैटे चिकन कहिए, जो चिकन कहना है कहिए, वो बनाते हैं। चलिए, ये है आधा किलो चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन लिया, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल लीजिए और इसके मैंने मीडियम पीसेस की, मीडियम से हल्के हल्के बड़े हैं, आप मीडियम भी कर सकते हैं। दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए दस पंद्रह मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दीजिएगा। अब डाल दीजिए प्याले के अंदर, नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैं आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच या दो छोटे चाय के चम्मच सोया सॉस डालिएगा। मैं एक डाल रही हूँ, बट यूजुअली हमेशा मैं दो ही डालती हूँ। अब इसमें डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच टमाटर सॉस, डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये लेस स्पाइसी वाला है और ये मैं चार बार डाल रही हूँ क्योंकि ये आधी छोटी चाय की चम्मच वाला चम्मच है। आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला और तीन से चार टीस्पून भरकर हरी चटनी जो हम घर पर बनाते हैं चटनी, वो डाल दीजिए हरी वाली। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। लेकिन आप ये नहीं डालना चाहते तो एक छोटा चाय का चम्मच पीसी हुई या कुटी हुई हरी मिर्चियाँ डाल दीजिएगा। मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है। एक छोटा चाय का चम्मच मैं यहाँ पर टमाटर सॉस और ज़्यादा डाल रही हूँ और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए आधे घंटे के लिए। जब आधा घंटा हो जाए, आप आधे घंटे के लिए फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं ढक कर। चलिए आधा घंटा हो चुका है। फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और एक टेबलस्पून जितना मैं मक्खन डाल देती हूँ और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर वेल कोट करे हुए चिकन पीसेस इस तरीके से हमारे फ्राई पैन के अंदर डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर तकरीबन तीन चार मिनट तक पकने दीजिए। जब तीन चार मिनट हो जाए फास्ट आंच पर सब डालने के बाद तो इसे पलट दीजिए और पलटने के बाद चूल्हे को मीडियम आंच कर दीजिए और मीडियम आंच पर भी तीन चार मिनट तक पकने दीजिए। या तब तक पकाएं जब तक है ना ये जो चिकन है ना ड्राई आउट नहीं हो जाती। अब आपको ये लगेगा कि अबे चिकन तो पकी नहीं है। चिकन हमें सिर्फ हल्की सी पकानी, जैसे तकरीबन आप ये उलट पलट करके तीन चार मिनट आगे और तीन चार मिनट पीछे पकाओगे तकरीबन सात आठ मिनट तो हो ही जाएगी। तो यहाँ पर ऑल द मोस्ट चिकन गल जाएगी, लेकिन पूरी तरीके से नहीं गलेगी। तो हमें यहाँ ऑल द मोस्ट चिकन गलानी है, हमारा मकसद ऑल द मोस्ट चिकन गलाना है। ये देखिए अच्छे से ड्राई आउट हो जाए तो इन्हें चूल्हे को कर दीजिए बंद और आप चाहें तो इन्हें प्लेट में भी निकाल कर ठंडा होने के लिए, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए साइड पर रख दीजिए।
चलिए हल्के ठंडे हो चुके हैं तो एक कांडी लीजिए और इसमें डाल दीजिए, पिरो दीजिए। एक एक के अंदर आप तीन चिकन पीसेस डालते जाएं या चार भी डाल सकते हैं। मैंने हल्के बड़े रखे हैं पीसेस, आप देख सकते हो कितने बढ़िया दिख रहे हैं ना। अब इन्हें साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे कांडियों के अंदर पिरो लीजिए हमारे चिकन को, और अगर मसाला बच जाए तो इस तरीके से उलट पलट करते हुए मसाले को लगा लीजिए। जब मैं ये अंडे वाले जो chicken sticks बनाती हूँ ना, इसको मैं इस तरीके से आधी गला ही लेती हूँ। यूजुअली गलाते नहीं हैं, डायरेक्ट कांडियों में डाल देते हैं। बट क्या होता है ना, जब हम फ्राई करने बैठते हैं ना तो कभी-कभी कच्ची रह जाती है तो मज़ा ख़राब हो जाता है। तो यूजुअली मैं जब ये वाली बनाती हूँ तो डेफिनेटली इसे ऑलमोस्ट पहले गला लेती हूँ। लेकिन दूसरी जो कच्ची में कैसे कांडी में बनती है वो भी मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, उसका लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। चलिए साइड पर रख दीजिए। अब मैं एक बड़ी से पातर के अंदर डाल रही हूँ दो अंडे। इसको पहले तो मैं फेंट लेती हूँ, आप चाहें तो हल्का सा नमक डाल सकते हैं और इसमें हल्का सा एक टेबलस्पून जितना दूध डालकर मिक्स कर लीजिए। अब चिकन से पिरोई हुई कांडी लीजिए, अंडों के अंदर उलट पलट कीजिए अच्छे से। आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी डाल सकते हैं ऐसे, जहाँ जहाँ आपको लग रहा है कि बराबर से पहुँचा नहीं है। मैंने थोड़ा टिल्ट करके रखा है सो that अच्छे से उलट पलट मैं कर सकूं कांडियों को। और अब इन्हें ब्रेड क्रम्स के ऊपर अच्छे से उलट पलट करते हुए वेल कोट कर लें चारों ओर से, साइड की स्टिक से भी कीजिएगा। और ये बन गया हमारा एक चिकन कांडी। इसे साइड पर रख दीजिए, इसी तरीके से सारे बना लीजिए। चलिए अब हम फ्राइंग कर लेते हैं। तो तेल को फास्ट आंच पर गरम कर लीजिए, अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए और हमारी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो कांडी है इन्हें डाल दीजिए। मैंने फ्राई पैन मेरे पास उतना बड़ा नहीं था कि कांडी <laughs> समा पाए, इसके लिए मैंने कढ़ाई ली है। अब इसे थोड़ा पकने दीजिए, थोड़ा पक जाए तो पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए जब लाइट गोल्डन ब्राउन
कलर आ जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर आप टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। आप चाहें तो छन्नी के ऊपर भी रख सकते हैं।
और इन्हें बैचेस में फ्राई कीजिए। आपका फ्राई पैन बड़ा हो, एक साथ चार पांच समा पाती है तो डेफिनेटली आप चार पांच एक साथ डाल सकते हैं, टेंशन मत लीजिए। और अब आप बोलेंगे कि कितनी मिनट पकाना है, तो बस कुछ मिनट का नहीं है, बस उलट पलट करते हुए तब तक पकाएं जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, क्योंकि अंदर से तो पके हुए ही है ना, ऑलमोस्ट 80-90% पके हुए हैं, बस वो 10% तो ये गरम-गरम तेल के अंदर आराम से पक जाते हैं by the time light golden brown होंगे तो। तो चलिए अब आप इन्हें निकाल लीजिए एक बढ़िया सी सुंदर सी प्लेट में और सर्व कीजिए। तो ये बन गई हमारी, मैं तो इसे चिकन कांडी कहती हूँ, बढ़िया से आप चाहें जो कहें। तो ये बन गए हैं और मैं इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। वैसे ये हरी चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको एक खोल कर दिखा रही हूँ, ये देखिए बढ़िया से मैंने थोड़ा खा लिया था, <laughs> सॉरी।
मज़ेदार है, आप देख सकते हो, और इतनी डिलीशियस है और इतनी फ्लेवरफुल है ना, बहुत ही मज़ेदार और चटपटी लग रही है, तो ज़रूर बनाइएगा। अच्छा, हरी मिर्च, लाल मिर्च का पाउडर, ये सारा जो स्पाइस का मामला है और नमक का मामला है, वो आप आपके स्वाद अनुसार हर कोई भी रेसिपी हो उसमें एडजस्ट कीजिएगा। वैसे कुछ मैंने रमज़ान की रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, लिंक्स सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है आप लोगों के लिए, चेक कर लीजिएगा वहाँ।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।